और दोस्तों कैसे हो सब? तो आप लोग देख सकते हैं कि मेरे पीछे पैकेट के अंदर चिप्स पड़ी हुई हैं। कहने का मतलब है कि मेरे पीछे कंबल के अंदर मेरी पत्नी पड़ी हुई है, नेहा। बात यह है कि आज हम दोनों के बीच में छोटी सी लड़ाई हो गई है। क्यों हो गई है बाद में बताऊंगा। माँ कसम पहले ये तो देखिए कि मैं यहाँ पर खड़ा किस लिए हूँ।
चलो दो खाना दो।
अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इसमें बड़ी बात क्या है, खाना ही तो मांग रहा हूं। बस एक सेकंड कंबल को ध्यान से देखिए। तो मेरी पत्नी के बिस्तर से उठने की स्टाइल से आप लोग समझ गए होंगे कि ये लड़ाई के लक्षण है। तो बात यह है कि पिछली शाम हम दोनों के बीच में छोटा सा परमाणु युद्ध हो गया था, जिसके बाद से हम दोनों का एक दूसरे से एक्सपोर्ट इंपोर्ट बंद है किसी भी तरीके का। मतलब कि कुछ बैन मैंने उनके ऊपर लगा दिए हैं और कुछ बैन उन्होंने मेरे ऊपर लगा दिए हैं, जैसे कि ना मैं उनसे बोल सकता हूँ और ना वो मुझसे बोल सकती है।
अच्छा है अच्छा है, लेकिन अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने उनसे क्यों बोला।
तो बात यह है कि थोड़ी देर पहले वाइफ मेरे पास आई थी खाना खाने को पूछने को। दोपहर का समय था, लेकिन मैंने उनसे कुछ बोला नहीं, गुस्से में था। तो वाइफ ने मुझे एक सलाह दी कि ठीक है मैं भी खाना नहीं खाऊंगी। तो मैंने उनकी सलाह को धमकी की तरह लिया, इसलिए फिर जाके मुझे उनसे बोलना पड़ा खाना खाने को। ओह ओ तेरी, आप लोग देख सकते हैं, देख सकते हैं कि मैं तो vlogs भी छुप छुप कर बना रहा था, छुप छुप कर बना रहा था। तो बात यह है कि अगर हम दोनों के बीच में हुई लड़ाई को आप लोग टेस्ट मैच समझें तो आज टेस्ट मैच का दूसरा दिन था और इसके ड्रॉ होने के कोई आसार लग नहीं रहे थे। या तो वाइफ जीतती या मैं हारता। इसीलिए मैंने सोचा कि मैं झुक जाता हूँ, घर में पुष्पा बनने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि अगर आग में घी पड़ा तो हवन तो मेरा ही होना है।
बरखुरदार और आग कितनी तेज हो रही थी ये तो आप वाइफ के उठने के स्टाइल से समझ गए होंगे।
तो इसके बाद वाइफ से खाना लाने को कह के मैं टीवी वाले कमरे में इंतजार करने लगा। तभी मेरा ध्यान गया कि मैंने लोअर उल्टा पहना हुआ है, आगे वाला हिस्सा पीछे और पीछे वाला हिस्सा आगे था। मैंने उसको सीधा किया और उसके बाद टीवी की बटन चालू की और ढूंढने लगा तीन रिमोटों में से दो रिमोट। पहला रिमोट ये है, दूसरा रिमोट ये है जो मेरे हाथ में है, और तीसरा रिमोट ये है जो बीवी के हाथ में रहता है।
अरे ये पीली शर्ट वाला, इसकी बात कर रहा हूँ मैं। कभी कभी तो लगता है इसको बोलूं कीड़े हो तुम, कीड़े आए और गए, क्यों जिए मालूम नहीं, क्यों मरे मालूम नहीं।
<laughs> इसके बाद मैंने टीवी के रिमोट से टीवी को चालू किया, लेकिन मैं टीवी नहीं देख रहा था, मैं वो रास्ता देख रहा था जहां से मेरी जोमेटो वाली आने वाली थी। तो देखते देखते मेरा इंतजार खत्म हुआ और मेरी जोमेटो वाली लेके थाली मेरे सामने पहुंच गई। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि थाली मेरे सामने थी, लेकिन नहीं, थाली मेरे मुंह से सिर्फ दो इंच नीचे थी। खैर मेरे एक हाथ में मोबाइल था, दूसरे हाथ में रिमोट था। तो मैंने बोलना चाहा कि थाली को सोफे की पट्टी के ऊपर रख दो, लेकिन वाइफ ने उससे पहले ही थाली को सोफे की पट्टी के ऊपर पटक दिया। शायद ये सोचा हो कि सोफे की पट्टी सोफे की पट्टी नहीं है, मेरा मुंह है। तो मेरे लिए थाली लाने के बाद वाइफ अपने लिए भी खाने की उत्तम व्यवस्था करने में जुट गई। आप देख ही सकते हैं कि वाइफ पद्मासन लगाकर बैठी है खाना खाने के लिए, लेकिन उनके चेहरे में अभी भी गुस्सा सा नहीं है।
<laughs> लेकिन वाइफ के चेहरे से गुस्से को उतारने के लिए
मैंने उनकी आरती उतारना शुरू किया। कहने का मतलब है कि उनको मनाना शुरू किया। इसलिए शाम तक हम दोनों के बीच चल रहे युद्ध का युद्ध विराम हो गया, क्योंकि फिर हम दोनों उस दिन शाम को घर के पीछे टहलने के लिए निकले।
देवियों और सज्जनों, तो आप लोग देख ही सकते हैं कि कैसे कदम से कदम मिलाकर हम दोनों टहल रहे हैं। हाय।
तो थोड़ी देर टहलने के बाद मैंने वाइफ से कहा कि चलो अब वापस घर की तरफ लौटते हैं। तो वाइफ मुझसे बोली कि
यहाँ कहाँ बैठते हैं? हाँ वहाँ नहीं बैठना।
यहाँ लोग
तो वाइफ थोड़ा सा पहाड़ी के पास बैठने को कह रही थी, लेकिन मैं मना कर रहा था। आप सुनना चाहेंगे क्यों? सुनना चाहेंगे? सुनिए,
यहाँ पे लोग टट्टी बैठने आते हैं।
मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, यह जगह सच में बहुत प्राचीन ओपन शौचालय है। सदियों से लोग यहाँ आते रहे हैं, सदियों तक आते रहेंगे, लेकिन वाइफ नहीं मान रही थी।
आते तो ऐसी जगह में बैठते होंगे ना कि जहाँ पे कोई दिखे ना कि ऐसा खुले में बैठे हैं।
तो क्या यहाँ पे दीवार बना के बैठेंगे? सच में आते हैं, मैं मज़ाक नहीं कर रहा, पहले मैं भी आता था।
ये ऐसे वो तो मैं वो तो मैं।
ए क्या बोला तू, क्या बोला?
वो ताऊ मैंने बोला कि हम भी इस जगह पर आते थे, बहुत पहले की बात है, लगभग पंद्रह साल पहले जब हम लोगों के शहर में पानी की ज़्यादा कमी होती थी, तब मैं बिस्लरी की एक बोतल लेके उसमें एक लीटर पानी डाल के इधर आता था। हमने भी इस जगह पर अपनी सेवाएं दी हैं, हमने भी इस जगह पर अपना खून पसीना बहाया है। नहीं, खून पसीना तो नहीं बहाया, कुछ और ही बहाया है। तो पहाड़ी के पीछे टहलने के बाद हम लोग वापस घर लौट आए। अब घर का माहौल पहले की तरह शांत था। वाइफ शाम को भगवान की पूजा कर रही थी, तो शायद बोल रही हो, हाँ, तुम खुश तो बहुत हो गए जो कभी तुम्हारे मंदिर की सीढ़ियां नहीं चढ़ा। तब भगवान बोल रहे होंगे कि मंदिर की सीढ़ियां कहाँ हैं, तुमने हमको खुद अलमारी में बिठाया है। वैसे दूसरी तरफ वाइफ का एक और भगवान खड़ा था, यानी कि पति परमेश्वर। कहने के लिए हैं बस, खैर छोड़िए। तो वाइफ पूजा कर रही थी और पूजा करते करते ये बोल रही थी कि दोपहर में जो चावल बचा था वो बचा है तो उसको तल देंगे, लेकिन ज़्यादा लोगों के लिए है नहीं। तो मैंने वाइफ से बोला कि
नहीं तो एक काम करो ना, और चावल बना लो फिर उसको तल लो।
मेरी बात सुनकर वाइफ मनी मन सोच रही होंगी
कहीं इनका दिमाग ताजमहल में तो नहीं गिर गया।
जहां हम लोग अभी घूमने गए थे। लेकिन इसके बाद मैं घूमने निकला और दोस्त के घर पहुंचा। दोस्त को घर देख के आप लोग सोच रहे होंगे कहीं ये अंबुजा सीमेंट की दुकान तो नहीं है, लेकिन नहीं, ये उसका घर बन रहा है। उसके बाद मैं वापस अपने घर लौटा तो देखा वाइफ अपने ऑफिस में थी।
जानी हमारे कहने का मतलब है कि वो किचन में थी।
तो बाजार से मैं कुछ खाने का सामान लाया था, साथ में एक ट्रैवलिंग बैग भी खरीदा था। अब आप जिसको देख रहे हैं ना, ये मेरा साला है, इसी बिस्तर में दिन भर लेटा रहता है, ऐसे जैसे ट्रेन की सीट है, अगर ये उठ जाएगा तो दूसरा कोई लेट जाएगा। खैर इसके बाद मैं किचन में गया तो देखा कि कढ़ाई में चावल रखे हुए हैं और चावल के बालों को कलर किया जा चुका है, <laughs> मतलब कि तला जा चुका है। ये देवा रे देवा, तुम लोग खाते क्या कलर वाले बाल? कहने का मतलब है कि तला हुआ चावल। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो देख के मजा आया होगा। और भी वीडियो देखने के लिए यूट्यूब में सर्च करिए vikram neha vlogs। बहुत बहुत धन्यवाद।